एक बार फिर स्वागत है सभी बच्चों का आज के इस वीडियो में। आज के वीडियो में हम देखेंगे हमारा परिवेश कक्षा 4 से लेसन नंबर है 18 और पाठ का नाम है दोस्ती। तो वीडियो को पूरा देखें बच्चे, तभी समझ में आएगा। पाठ अच्छा है। और आगे वीडियो देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, इससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। और वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें और वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। तो आज का पाठ पढ़ते हैं। ये परिषदीय विद्यालय से मैंने बुक किताब उठाई है, उसी किताब से ये पाठ है, पढ़ते हैं। आइए आपको एक छोटे से गांव की कहानी सुनाते हैं। एक गांव था, उस गांव में 9 साल का देवा रहता था। वह मिट्टी के बहुत सुंदर खिलौने बनाता था। वह ना स्कूल जाता था और ना खेल पाता था। जब वह 4 साल का था तो एक बार उसे बहुत तेज बुखार आया, उसे पोलियो हो गया, जिससे उसके पैर खराब हो गए। उसकी माँ बताती है कि बचपन में उसे पोलियो की दवा नहीं पिलाई गई थी। शुरू, दुलारी और अनवर देवा के मित्र थे। शुरू बहुत सुरीले गाने गाता था, दुलारी सबकी प्यारी थी और अनवर तो पढ़ने का इतना शौकीन था कि उसे जो कुछ भी पढ़ने को मिलता उसे पढ़ने लग जाता था। ये सब दोस्त हैं, शुरू, अनारी, अनवर, देवा। इसके बाद आगे पढ़ते हैं दूसरे पेज पर। शुरू, दुलारी और अनवर जब देवा के घर के सामने चोर सिपाही खेलते तब देवा उन्हें बड़े ध्यान से खेलते देखता था। किसी के पकड़े जाने पर अपने दोस्तों के साथ जोर जोर से पकड़ लिया चिल्लाता, फिर पेट पकड़कर देर तक हंसता रहता। बच्चे देवा के साथ खेलना चाहते थे पर उसके पैर देखकर उदास हो जाते। वह सोचते थे कि अगर कोई जादूगर या परी मिल जाए तो वह उसे देवा के पैर ठीक करने को कहेंगे। एक दिन बच्चे खेलने नहीं आए। देवा हर दिन की तरह अपने दोस्तों की प्रतीक्षा कर रहा था। उनके नहीं आने पर वह दुखी हो गया। शाम तक बच्चे आ गए। वह सभी बहुत खुश थे। अरे तुम लोग क्या जंगल गए थे, ये टहनियाँ क्यों लाए हो? देवा ने पूछा। बच्चे कुछ नहीं बोले। वे फौरन राघव के राघव बड़े के घर पहुंचे और बोले, दादाजी क्या आप इनसे देवा के लिए बैसाखी बना सकते हैं? दादाजी ने कहा, टहनियाँ देखकर बोले। जब दादाजी ने टहनियाँ देखी तब कहा, ये लकड़ी कमज़ोर है, देवा का भार नहीं उठा पाएंगी। तुम लोग इसी तरह के कुछ मजबूत लकड़ियाँ ले आओ।
बच्चे अगले दिन फिर जंगल गए और अब की बार आम की मजबूत लकड़ियां लेकर लौटे। राघव ने दादा ने दो बैसाखियां तैयार कर दी। बैसाखी लेकर बच्चे भागते हुए देवा के पास आए। देवा देवा, अब तुम हमारे साथ खेल सकते हो, वे बोले। दुलारी बोली, देखो मैं तुम्हें चलकर दिखाती हूँ। दुलारी ने बैसाखियों से चलकर दिखाया। बच्चों ने देवा को सहारा देकर उठाया। बैसाखियाँ लेकर देवा चलने की कोशिश कर रहा था, पर बैसाखियाँ उसके कंधे के नीचे गड़ रही थीं। बच्चों ने तुरंत पुराना कपड़ा बैसाखियों के हत्थे पर लपेट दिया।
अब देवा धीरे धीरे आराम से चल रहा था। वह बोला, अब तो मैं भी तुम्हारे साथ खेल सकूँगा और स्कूल चल सकूँगा। बच्चों की खुशी का ठिकाना ना रहा। वे अपने प्यारे दोस्त के चारों तरफ नाचने लगे।